Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं पेड़े, वो भी बिना मेवा, बिना चाशनी, बिना मिल्क पाउडर के, बिल्कुल घर पे बिल्कुल आसान तरीके से घर के तीन चीज़ों को यूज़ करेंगे और ये स्वादिष्ट पेड़ा बना लेंगे। तो गाइस, इसे बनाना बहुत ही आसान है, इसे घर पे बनाएं और टेस्ट करके मुझे कमेंट करें कि आपको कैसा लगा। तो गाइस, इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक पैन, उसको गर्म करने के बाद उसमें हम Pure Ghee डालेंगे पाँच से छः चम्मच, क्योंकि घी और कोई भी मिठाई को बहुत ही स्वादिष्ट बनाता है। तो गाइस, थोड़ा सा गर्म हो जाने देते हैं घी को। तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक कप मैदा। मैदा जो वाइट वाला आता है ना बाज़ार में, बहुत इजी तरीके से मिल जाता है, तो उसे यूज़ करें और घी में डाल के इसे घी में फ्राई करेंगे। बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम रखेंगे और आराम से इसे चलाते रहेंगे। बिल्कुल इसे चलाते रहें हाथों से, वरना इसका गांठ बन सकता है। तो इसे गांठ नहीं बनने देंगे, हम हाथों से आराम से इसे चलाएंगे। गाइज़, ये मिठाई बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी तरीक़ा से ये पेड़ा बना सकते हैं। आपको कोई भी बाज़ार की चीज़ें लाने की ज़रूरत नहीं है, आपके घर पे जो मौजूद है उसी से आप बना सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा घी हम और ऐड कर दे रहे हैं क्योंकि थोड़ा कम लग रहा है, तो इसलिए थोड़ा सा और ऐड कर दिया। तो इसी तरह से थोड़ी देर तक हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो गाइज़, ये काफ़ी अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है, आपको दिख रहा होगा कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है हमारा मैदा का। मैदा वाइट था, देखिए अब कैसा कलर हो गया है। ये काफ़ी स्वादिष्ट रहता है, मेरा यकीन कीजिए आपको बहुत अच्छा लगेगा। इसी तरह से ट्राई कीजिए अलग तरीके के पेड़े खाने की। तो गाइस, इसे अब हम निकाल लेते हैं, बिल्कुल अच्छे तरह से ये हो चुका है। तो अब इसे हम एक कटोरे में निकाल लिए हैं, थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं ताकि गर्म है, हाथ से छू नहीं सकते। तो अब हम इसे हाथ से छू सकते हैं, देखिए इतना हल्का सा गर्म है, अब चलेगा। तो अब हम इसे क्या करते हैं, पहले मिक्स कर लेते हैं। तो गाइस देखिए, आपको इसके लिए ना ही आपको मिल्क पाउडर चाहिए, ना ही आपको मेवा चाहिए, ना ही आपको चाशनी बनाना है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बहुत ही आसान तरीके से आप घर पे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे चीनी का पाउडर यूज़ किया। चीनी को मैंने मिक्सर में अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल बिल्कुल पाउडर बना के, तो और उसे मिक्स कर लेंगे। आपको इसमें चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप इस तरीके से पाउडर बना के यूज़ कर लीजिए। हाथों की मदद से पूरा अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। देखिए आपको ये बिल्कुल पेड़े का स्वाद देगा, पेड़े से भी काफ़ी टेस्ट लगेगा ज़्यादा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसी तरह से पूरा रेसिपी देखें, पूरा वीडियो देखें, स्किप ना करें, वरना आप एक भी प्रोसेस भूलेंगे तो आपका वो रेसिपी तैयार नहीं होगा, टेस्ट नहीं आएगा। तो गाइज़ इसी तरह से बनाएं और हाथों की मदद से अब हम गोल गोल बना लेंगे और पेड़े का शेप दे देंगे। आप जैसा चाहें वैसा शेप दे सकते हैं। तो देखिए मैं इसे गोल कर ले रही हूँ और आपको करके दिखाती हूँ कि मैं कैसा पेड़ा बना रही हूँ। तो देखिए हमारा कितना अच्छा से बिल्कुल सर्कल सा हो चुका है। तो इसे अब हम पेड़े का शेप दे देते हैं हाथों की मदद से। मैं एक अंगूठा दबा के, हल्का सा दबा के इसे शेप दे दे रही हूँ। देखिए काफ़ी अच्छा दिख रहा है ये पेड़ा।
बस हो चुका है। और आप मेरी रेसिपी इसी तरह से देखें ताकि आपको मेरी पता चले कि ये कैसे बनाया जाता है, आधी रेसिपी ना देखें। तो गाइस, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और मैं यहाँ पे ये सिल्वर पेपर तो लगा दे रही हूँ, इससे काफ़ी सुंदर दिखता है कोई भी मिठाई। तो गाइस इसी तरह से लगाने के बाद अब इसमें कुछ भी नहीं करना, बिल्कुल आपका पेड़ा जो तैयार है, कोई हार्ड काम नहीं है। देखें ना, घर की कुछ ही चीज़ों से आप काफ़ी ज़बरदस्त तरह का पेड़ा बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा पिस्ता बादाम लगा दे रही हूँ सबके ऊपर, इससे इसका डेकोरेशन कर दे रही हूँ, काफ़ी सुंदर दिख रहा है। तो गाइस इसी इस तरह से इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे कमेंट करें आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर नए हैं तो, और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो ठीक है गाइज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय।
बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है, हर चीज खास है, अब है जो है वो समा है।